तो लगतार इस्राइल पर हमले हो रहे हैं, सिर्फ हिजबुल्ला यह हमले नहीं कर रहा है, बलकि इस बार चार तरफ से इस्रेल पर हमले हो रहे हैं, यह हमले कहां कहां से हो रहे हैं, एक बार इस्रेल हमला करता है, फिर हिजबुल्ला की तरफ से हमला होता है, और आप तो चो आप तो कहा जा रहा है कि चौतरफा हमले चेल रहा है, इस्रेल कहां कहां से हमले हो रहे हैं, हमार दर्शुम को बताइए. आपने पिछले 10 महीने के सबसे बड़ा अटैक जो है इस समय जारी है और जो आप चौतरफा हमलों की बात कर रहे हैं अगर वह हम बताएं तो देखिए उत्तरी इस्राइल पर लेवनन से हिजबुल्ला जो है वह हमले कर रहा है तो अगर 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 आप सेंट्रल इस्राइल की बात करें तो गाजा से हमास जो है वह अपने रॉकेट्स और मिजाइल से हमले हो रहे है तो देखिए सेंट्रल इस्राइल पर भी हमला हो रहा है अगर हम दक्षणी इस्राइल की बात करें तो लाल सागर से हुती जो है वह उसने भी रॉकेट्स से इस्राइल पर हमले जब इसराइल मानो चारो तरफ से घिर चुका है जो आप कह रही थी और जबर दस्थ हमले हो रहे हैं और निलू ऐसा कहा जा रहा है कि अभी देखिये गाजा से हमास ने जो है वो काफी सारे रॉकेट्स और ड्रोन से भी जो है इसराइल पर हमला किया है और इसी बीच में एक वो उसे गया है चेह Desa जेकिते है रहे है तो यह मिजा रिजी किया है और एक जा एक वीडियोसा बीचायदा है चेहर रिलीज किया मिजाये हैỏi उसी तरह एक गपार करने माली बाद है जहां पर करीब 12 ठीकाने ऐसे थे, जहां पर करीब 300 से ज्यादा रॉकेट्स जो है, वो हीजबूला की तरफ से फायर किये गए, उसमें दो एर बेस को बहुत जबर्दस नुकसान हुआ है इसराइल के, उसमें एक एर बेस वो एर बेस है निलू, जहां से फाइटर प्लेंस न करीदी तरफ से सब्सक्राइब साथ बात्रणी की है, तो जिस एर बेस का इसतमाल किया था, उस एर बेस को है तो आप देखी वीडियो में जो आपने कहा था था रोंज रहा है, जैसा हम ने पिछली पर बाद की थी, तो बकाइदा ही ती है इस्रेल के खहानों की रही है, त एक प्लान तयार हो रहा था, बकाइदा इस्राइल में रेकी हो रही थी, कहां से निशाने, कहां पे निशाने बनाने हैं, कहां पे इस्रेल की आर्मी है, कहां पे उनकी हत्यार रखे हैं, और उसको हिजबुल्ला ने निशाना बनाया है, और एक अभी नसरल्ला के जो चीफ है कमांडर थे जो मारे गए उनकी फोटो भी लगी हुई थी और नस्रल्ला ने इसमें कहा कि बदला तो हमें लेना ही था और पूरे इलाके में एक जो समिकरण है वो बनाये रखना बहुत जरूरी था ऐसा ना हो कि इसराइल जो है उसको डॉमिनेट करने लगे इसलिए यह जव पर वार किया जाएगा तो हम भी नक्षा बदल कर रख देंगे लेबनान का और कहा यह जा रहा है कि जो हिजबुल्ला की तरफ से रॉकेट भी दागे गए या हमला किया गया इसरेल पर वो रहाइशे राकों से किया जा रहा है उनका कहना है कि रहाइशे राकों में अस्व भी जाएशे रहा बॉल्ला की जो है जो है इसरेल ने भी बहुत जबर्दस पलटवार किया है और दो जगे इस समय इसरेल का ग्राउंड ऑपरेशन पिछले गंटे में हुआ है इस तो गाजा में जो है इसरेल की फोर्सेस ने बड़ा उपरेशन किया है और बताया जा जा है इसरेल की ग्राउंड फोर्सेस अंदर दाखिल हुई है क्योंकि अभी हमने देखा कि जब इसरेल की तरफ से पहले हिजबुल्ला ने हमला की अरववार को दे रहा जिस तरह के हामले हुए फिर इसरेल ने अपनी तरफ से पूरे दमखं के साथ हमला किया है अब इसरेल की पूर्सेज ये कह रही है और सरकार ये कह रही है कि अगर हमें जरुवत पड़ी तो हम लेबनान के अंदर तक दाकिल हो जाएंगा, हमारी पूर्सेज दाकिल हो जाएंगा, इस तरह की धंकी भी नेतन याहू की तरफ से ती गई है, इसराइल की रणनीती बिल्कुल साफ है, पहले से ही कि अगर उन्हें इस बात की कनफर्मेशन मिल जाती है मुसाद से कि वह उनके ऊपर किसी भी तरह का स्ट्राइक होने वाला है, चाहे रॉकेट से, चाहे मिजाइल से, तो इसके पहले की सामने वाला दुश्मन हमला करें, इसरेईल उसके उपर पहले से हमला करता ह तो देखिए यह जो हिजबुला ने अटैक किया उसका परदस पलटवार जो है वो इसराइल की तरफ से किया गया है अब लेकिन देखना यह है कि अगले 24 गंटे में क्या यह 24 से 48 गंटे में क्या जो प्रॉक्सी है इरान की इनकी तरफ से किस तरह से जो है वो बात आगे बढ यह है कि जो नौर्थ कोरिया के तानाशा है एं प्रिसे जो आपी सारे रॉकेट और ड्रोन न र्थ कोरिया के सप्लाइब है। इसे सूत्रों हमाले से कहा जा रहा है कि ये जो हतियारों की क्हेप है ये रथीया पुचाई गई। नौ्थ कोरिया जो है इसे रूस पुछा रा है और इसका इस्तमाल ना सिर्फ युक्रेयन के खिलाफ हो रहा है बल्कि इसका इस्तमाल जो है वो अभी इसरेव के खिलाफ भी हो रहा है और हिजबुला को यह रॉकेट किया जा रहे है अच्छा इक गौर करने बात निलू यह कि आप देखें कि पिछले कुछ समय में किम जोंग की तरफ से नॉर्थ कोरिया की तरफ से मल्टिपल रॉकेट्स टेस्टिंग की गई है इसका एक वीडियो भी एक दिन पहले ही सामने आया है कि ending देखा आया है कि किनुछ तरह से मल्टिपल रॉकेट्स पहले है पहले है तरह से यह सुसाइट ड्रोन आज देखिये की सुसाइट रॉन जो है बहुत जादा हिनका इस्तमाल और इस युद्ध में कि मिडिलिस्ट के जो हालात इस वक्त उसमें ब्रून की भूमी का महुत जाए अचा ये भी है कि हतियार भी हमने रेखा है नहीं नहीं तरीके से अलग अलग जगों से हतियार अलग अलग समय पर कभी अभी एक बताया जा रहा है कि अमेरिका ने शयद इस्रील को एक कहे सकते हैं प्लें दिया है या उसके बारे मे आप अमारे दर्शकों बताई है यानि यहाँ पर हतियारों का पुरदर्शन भी जबरडसत तरीके से आपके पास अगर यह हतियार है तो मेरे पास यह हतियार है इसकी होड भी यहाँ पर देखने को मिलिया है और एक से बढ़कर एक हतियार यहाँ पर डिस्प्ले किये गए एक तरह से कहले हैं जिसका आप जिक्र कर रहे हैं वो F-35i प्लेन है यह अमेरिका की तरफ से जो है इस्रेयल को यह फाइटर प्लेन्स दिये गए है और जो अभी हजबूला पर अटैक हुआ लिबनन के अंदर उसमें कहाँ बताया जा रहा है कि सौ से जादा F-35 प्लेन्स का इस्तमाल किया गया और यह प्लेन्स की खास बात यह है इसमें इन में एर एक वीडियो अभी इस्रेयल के तरफ से रिलीस किया गया जिसमें इस लिबनन पे हमले के दोरान आप यह सोसते हैं कि आप इसरेयल पे हमला करें और बदले में आप बच जाएंगे तो ऐसा नहीं है तो यह एक मैंटल गें भी पूरे इलाके में चल रहा है कि कौन किसके पास कितने ज्यादा है कौन कितना एड़ान्स है तो यह एक मैसेश ताइक वीडियो ता जो इसी इस हमास ऑप अर बता है कि बड़ी संक्या में इस जो है इस जो है वो नॉर्थ-कोरिया, रूस, इरान जो है वो हमास परवाइड कर रहा है तो यह एक जो है इसरायल के लिए पूरे बड़ागे में वेर वर अल्ड़ी का सबब बने हुए है और दूसरी एक बड़ी चीज यह ह कि यह कहा जा रहा है कि एरान ने अपनी प्रोक्सी जितनी हैं, हुटी, हमास, हिजबुल्ला इनको फ्रीहंट दे दिया है, यह एक खबर आई है कि पिछले कुछ समय से यह था कि एरान यह चाहरा था कि थोड़ा सा आप समय ले और उसके बाद फिर हमला हो इसरेयल पे, लेकि आप जैसा चाहें वैसा इसरेयल पे हमला कर सकते हैं, उसी का नतीज़ा था कि यह जो पिछले दो दिन पहले जो इसरेयल पे एक बहुत बड़े पैमाने पर हमला जो हुआ देखागी। खबर पर लगाता है हमारी नसर बनी रहेगी, आप बने रहे है हमारे साथ।